हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, जब भी आप एक घर को बनाएंगे तो घर में जो Window दी जाती हैं, हमारे जो दरवाजे दिए जाते हैं और जो वेंटिलेशन प्रोवाइड की जाते हैं, तो इन सभी के जो साइज़ होते हैं वो क्या साइज़ हमें अपने घर में देने होते हैं। अब देखो क्या होता है कि घर में बेडरूम भी होता है, ड्राइंग रूम भी होता है, टॉयलेट, बाथरूम, किचन, ममटी, इन सभी में क्या होता है दरवाजे हमारे दिए जाते हैं, Window भी साथ ही साथ इन जगह दी जाती हैं। तो अब ऐसा तो है नहीं कि इन सभी जगह पर हम एक ही साइज़ के डो, Door, एक ही साइज़ की Window दे दें, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अब यहाँ पे हमें जगह के हिसाब से सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि अगर हम किसी रूम को देख रहे हैं तो उसमें हमारा साइज़ क्या रहेगा। अगर हम किसी बाथरूम की बात करें या हमारी जो लॉबी हॉल होते हैं उनमें दरवाजे की जगह जो Window दी जाती हैं वो Window के साइज़ के होने चाहिए, ताकि हमारे घर में एक नेचुरल लाइट, नेचुरल हवा बहुत ही आराम से आसानी से आ सके और हमारे घर में काफ़ी अच्छी रौनक रहे। देखो अगर आप बहुत ही छोटे बहुत ही बड़े दरवाजे देते हो तो कहीं ना कहीं आपके लिए बजट को भी नुकसान देगा, और साथ ही साथ अगर आप एक बहुत छोटा दरवाज़ा देते हो तो आगे चल के आपको प्रॉब्लम ही देखने को मिलने वाली है। मैंने यहाँ पे बहुत ही घर में जो अलग अलग जगह होती है उन सभी के दरवाजे मेंशन किए हैं, साइज किए हैं, Window मेंशन किए हैं, वेंटिलेशन मेंशन किए हैं। तो ये कब ये सारी चीज़ें आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली हैं। बस आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट जो हमेशा रहती है, वीडियो अच्छी लगेगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो देख लेते हैं फ्लो फ्लो में और बाद में चले जाते हैं, जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा एक गलत चीज़ है। हमें मोटिवेशन मिलती है, आप जब भी लाइक और मोटिवेशन के तौर पर हमें हम अपनी आपकी कमेंट को यूज़ करते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं ताकि आगे चल के हम एक नई वीडियो आपके लिए लेकर आएँ। तो मैंने यहाँ पे लिख लिया है, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि यहाँ पे Door है और Window के साइज है, साथ ही साथ यहाँ पे एक हमने नेक्स्ट पॉइंट लगाया वेंटिलेशन का, वो मैं आपको बताऊंगा क्या कैसे होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे कि ये देखो Door है, तो Door में हमने यहाँ पे कुछ जगह जो मेंशन रहती है, drawing room, toilet, bathroom, kitchen, वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है। तो पहले हम यहाँ पे देखेंगे जो हमारा बेडरूम होता है। अब बेडरूम का जो दरवाज़ा रहता है वो यहाँ पे देखो, यहाँ पे डब्लू है, ये एच है, यानी कि डब्लू का मतलब विड्थ मतलब चौड़ाई और ये एच मतलब हाइट। तो अगर हम बेडरूम की बात करें तो साढ़े तीन फीट की आप चौड़ाई रखें दरवाजे की और सात फीट जो है इसकी हाइट रखें। और ऐसे ही अगर हम इसकी एक एक दरवाजे और यहाँ पर मेंशन करेंगे तो वो तीन फीट बाय सात फीट का आप दे सकते हैं। ये अंदर अंदर की चौड़ाई की बात कर रहा हूँ, आउटर की बात नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ अंदर अंदर इतनी जगह होगी होगी। बाकी बात करें ड्राइंग रूम की, जैसे कि ड्राइंग रूम आप जो समझते हैं उसमें हमारा जो साइज़ है दरवाजे का वो थोड़ा बड़ा होना चाहिए। ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि देखो आपको अपने घर में ना एक साथ ही साथ जब आप किसी रूम के साइज़ की प्लानिंग कर रहे होते हो, मैंने हमने रूम के साइज़ की सबकी वीडियो डाली है तो देख लेना, बट वहाँ पे ना हमें क्या करना है, थोड़ा सा साइज़ बढ़ा के रखना है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा स्पेस रहता है, आपका बेड भी होता है, आपका सोफ़ा सेट भी होता है उसमें, तो Window थोड़ी और वो सॉरी दरवाजे का साइज़ आप चौड़ा कर सकते हैं जो कि साढ़े तीन फीट बाय सात फीट ये आपको रखना ही है। बाकी टॉयलेट एंड बाथरूम की बात कर लेते हैं। देखो टॉयलेट बाथरूम में एक ही साइज़ का आप दरवाज़ा रख सकते हैं, साढ़े सॉरी ढाई फीट बाय सात फीट का, ठीक है।
अभी किचन की बात कर लेते हैं। वैसे तो किचन में देखो कुछ लोग दरवाजे देते हैं, कुछ लोग नहीं देते, सिर्फ ओपन छोड़ते हैं। तो हम उसका अगर दरवाज़ा देंगे तो ढाई फीट बाय सात फीट का देंगे। आपको किचन के दरवाजे की जो चौड़ाई है वो ज़्यादा कभी भी नहीं करनी है, क्योंकि जब आप उसको ओपन करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा पीछे का स्पेस घेर लेता है वो, और आप बीच में ही देते हैं, सेंटर में कभी किचन का दरवाज़ा बहुत कम लोग देते हैं। बट यहाँ पर मैं रिकमेंड करूँगा कि आपको है ना किचन का जो दरवाज़ा की जगह आप आर्च दीजिए, ठीक है। आर्च आप अगर देंगे तो हमारा जो रहेगा वो तीन फीट की चौड़ाई में आर्च बनाना और सात फीट की हाइट, यानी जिसको कुछ लोग मेहराब भी बोलते हैं, तो वो चीज़ें आप यहाँ पे देंगे। दरवाज़ा किचन में ज़्यादा ठीक नहीं लगता है, तो ओपनली अगर आप किसी अपने घर के लिए रख रहे हैं तो आप दरवाज़ा ना दें, लेकिन अगर आप रेंट के पर्पज़ से बना रहे हैं तो वहाँ भले ही दरवाज़ा दे सकते हैं, लेकिन वहाँ पे आप ढाई फीट की चौड़ाई ही रखें। अगर ममटी की बात कर लेते हैं, ममटी से आप क्या समझ रहे हैं, जो आपने देखा होगा कि जीने में जब हमारा ऊपर ममटी बनाई जाती है जीने को कवर करने के लिए, तो वहाँ भी हम एक दरवाज़ा देते हैं जिससे हम अपनी टेरिस पे जा सकें, आ सकें और ऊपर से बाहर का कोई अनजान इंसान हमारे घर में ना एंटर करे, तो वहाँ उसके लिए दरवाज़ा दिया जाता है। तो वहाँ पर आप तीन फीट बाय सात फीट का दरवाज़ा देंगे ही देंगे, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं Window की बारी। तो यहाँ हमने कुछ Window के साइज भी लिखे हैं। तो Window का जो रहेगा हमारा, देखो ये भी सब वही चीज़ें सेम रहेंगी जैसे bedroom, drawing room, kitchen, lobby. तो अगर मैं बेडरूम की बात करूं तो देखो यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा हो गया, ध्यान रखना, ये हाइट इधर आ गई है और चौड़ाई इधर आ गई, तो इसमें कंफ्यूज मत होना, मैंने लिख दिया इसीलिए, मैं लिखते समय थोड़ा सा भूल गया था। तो अगर हम बेडरूम की हाइट की बात, जो बेडरूम में जो Window रहेगी उसकी साइज़ की बात करें तो चार फीट इसकी हाइट रखना और सात पाँच फीट इसकी चौड़ाई रखना। आप यहाँ पे कुछ चीज़ देख रहे हो सेम, जो कि हाइट चार चार फीट है। बेसिकली क्या होता है ना कि जो हमारा एक दर जैसे Window है, ठीक है, ये हमारा क्या होता है, इस जब Window लगाई जाती है तो उसके नीचे थोड़ा सा ब्रिक वर्क रहता है, ये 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 ये। तो क्या होता है बेसिकली जो Window की हाइट जो होती है ऊपर को, वो कम से कम हमारा वो मैक्सिमम तीन फीट की हाइट पे हम लगाते हैं, ठीक है, रूम की या लॉबी की। तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है, इसको तीन फीट मेंशन किया है और ये चार फीट हाइट होगी, तो तीन और चार सात हो जाएगा। और एक सात फीट का जो दरवाज़ा होता है वो एकदम हमारा जो लेवल बनेगा Window का और दरवाजे का वो सेम आ जाएगा, इसलिए हमने इसकी हाइट को चार फीट पकड़ा है और चार फीट ही हाइट रखी जाती है मैक्सिमम आप देखोगे। तो बेडरूम की जो साइज़ रहेगा Window का वो चार फीट इसकी हाइट रहेगी, पाँच फीट चौड़ाई रहेगी। ये साइज़ आपको देते तो काफ़ी ठीक लगेगा। अभी हम ड्राइंग रूम की बात कर लेते हैं। तो जैसे मैंने लास्ट टाइम बोला था कि ड्राइंग रूम जो है हमारा थोड़ा, अगर उसमें दरवाजे का साइज़ भी बड़ा रहेगा और ड्राइंग रूम का साइज़ भी आपको थोड़ा बड़ा रखना है, तो उस हिसाब से उसकी जो दीवार होगी उसकी चौड़ाई भी काफ़ी ज़्यादा होगी। तो वहाँ पर क्या होगा, आप चार फीट इसकी हाइट तो रखेंगे, तीन फीट की हाइट पर Window लगानी है आपको, लेकिन उसकी जो चौड़ाई है वो अगर आप छः फीट करते हैं तो काफ़ी अच्छा लुक आपके ड्राइंग रूम को मिलेगा और काफ़ी अच्छी लाइटिंग आपके एंटर हो पाएगी घर में। तो ये आप ध्यान जरूर रखें। अभी किचन की बात कर लेते हैं। किचन में ज़्यादा चौड़ाई की Window हमें देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, बट Window तो देनी होती है तो पता है आपको। तो ये हमारा जो इसकी हाइट रहेगी Window की वो आप करेंगे चार फीट हाइट रहेगी और तीन फीट इसकी चौड़ाई, यानी कि तीन फीट की चौड़ाई में भी आपको Window देनी है। अगर आपकी किचन जो है वो एक नॉर्मल साइज़ की है, अगर बहुत बड़ी किचन है तो बात अलग है, बट एक नॉर्मल साइज़ जो हर किसी के घर में होता है तो आप तीन फीट की चौड़ाई ही देंगे बस। अभी लॉबी की बात कर लेते हैं, लॉबी हॉल की बात, क्योंकि किसी के पास जब लॉबी हॉल काफ़ी बड़ा स्पेस में होता है तो हमें Window भी देनी होती है। अब उसमें जो साइज़ रहेगा वो पाँच फीट की हाइट रहेगी और छः फीट की उसकी चौड़ाई रहेगी। ये पाँच फीट की हाइट अब यहाँ से साढ़े ये सब चार फीट हाइट चल रहा था, यहाँ पाँच फीट क्यों हुआ मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये जो हम तीन फीट की हाइट पे दे रहे थे, हम इसको अब दो फीट की हाइट पे देंगे। आप ध्यान रखना लॉबी या हॉल जितनी हमारी Window थोड़ी नीची हाइट पे होगी वो काफ़ी ठीक रहेगा। मैक्सिमम तीन फीट होती है, कम से कम आप चाहें तो एक फीट हाइट के पे भी दे सकते हैं, बट दो फीट की हाइट अगर आप अपने किसी लॉबी में हॉल में रखते हैं तो वो काफ़ी अच्छा लुक रहता है, इसलिए यहाँ पे उसकी हाइट थोड़ी बढ़ जाएगी, क्योंकि हम सिर्फ एंटर उसको दो फीट की दो फीट हाइट पे कंसिडर कर रहे हैं और उसके बाद पाँच फीट रहेगा तो सात हो जाएगा और सात फीट हाइट हमारा जो भी लॉबी में दरवाज़ा होगा उसकी अनुसार लेवल में आ जाएगा। तो ये हमारा छः फीट इसकी चौड़ाई होगी। अभी इसकी अगर हम बात करें उसकी Window की दूसरी, तो पाँच बाय सात का आप दे सकते हैं। अभी यहाँ पे मैं थोड़ा सा वेंटिलेशन के बारे में बताना चाहूँगा। वेंटिलेशन जो हम टॉयलेट बाथरूम में छोटी सी देते हैं, आप रूम में भी देते हैं, तो वो थोड़ा बता देता हूँ मैं आपको। वेंटिलेशन का साइज़ मैक्सिमम ज़्यादातर सेम रहता है। देखिए बाथरूम, टॉयलेट और किचन, ये डेढ़ फीट बाय दो फीट का आप दे सकते हैं, ये काफ़ी ठीक रहता है। एक ही साइज़ आप रख सकते हैं टॉयलेट बाथरूम किचन में। किचन में चाहें तो दो बाय दो का भी आप कर सकते हैं। कुछ लोग जब रूम की ज़्यादा हाइट होती है तो उसमें भी आप बहुत से लोग देते हैं, तो दो फीट बाय दो फीट का वेंटिलेशन दे सकते हैं या डेढ़ फीट बाय दो फीट का वेंटिलेशन दे सकते हैं। तो ये दो फीट जो डेढ़ फीट इसकी हाइट रहेगी और दो फीट इसकी चौड़ाई रहेगी। तो ये इसका साइज़ ज़्यादा हमें ज़्यादा ना बड़ा करना होता ना ज़्यादा छोटा करना होता, मैक्सिमम आपको यही साइज़ देखने को मिलेगा। तो ये कुछ ऐसे साइज़ थे जो मैंने आपको लिए लेके आया हूँ और ये ज़्यादातर आपको घरों में देखने को मिलेंगे जो Door Window वेंटिलेशन के थे। और मुझे उम्मीद है आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल भी रही होगी। अगर ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्प कर रही है हमारे चैनल की वीडियो और ये भी आपके लिए यूज़फुल है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हमारे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, हमें इससे मोटिवेशन मिलेगी जैसे मैंने पहले बोला था। और क्योंकि मैं वीडियो आप लोगों के लिए बनाता हूँ तो मैं चाहूँगा कि आप भी मुझे थोड़ा सपोर्ट करें। तो मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में।